स्वागत है आपका आपके अपनी चैनल आदेती है मोटराइड में और आज हम बात करेंगे 10 अपकमिंग बाइक्स के बारे में जो 2024 में इंडियन मार्केट में लॉंच होने वाली है तो यहाँ पर नमबर वन पर आती है यहां महां फेजर 150 फेजर 150 एक कम्यूटर सेगमेंट बाइक है जिसकी यहां पर प्राइजिंग रहेगी 1,20,000 रुपे बाइक का जो लोकिसन रिजान है वो थोलो बहुत यहां पर स्पोर्टी है और देखने में यह बाइक डिसेंट भी लगती है बात करते हैं इसका लेक्टरिकल्स के बारे में तो फ्रेंट में आपको LED हेडल प्रेंट में पीछ आपको डुल शॉक एब्सार्वर सस्पेंशन दिया जाता है यूबियेस ब्रेकिंग टेकनलोजी आपको यहां पर दी जाती है तो ब्रेकिंग भी बड़िये मिल जाती है जो बाइक का हेंडल बार है वो भी अपराइट रहेगा तो आपको चलाने में को पुली फेड स्पोर्ट्स बाइक रहेगी जो कि आपको कम सीसी में इंडियन मार्किट में मिल जाएगी इस बाइक कीमत रहेगी एक लाख साथ हजार रुपे और इस प्रैस सेग्मेंट में आपको बहुत ही शांतर बाइक यहां पर कावसा की कंपनी देने वाली है जो 18BHP की पावर और 12Nm का टॉर्क मिलेगा और नंबर ओगेर्स यहां पर आपको 6 दिये जाएंगे फिर यहां पर आपको एनलोग और डिजिटल कंस्ट्रुमेंट कंसोल दिये जाएगा सिंगल चनल ABS की यहां पर आपको फीचर दिये जाएंगे डूल डिस्क ब्रेक आपको बजार में लॉंच होने वाली है नंबर थरी पर आती है हस्क वरना स्वाट पिलियन 125 हस्क वरना कंपनी के कुछ ज़्यादा अच्छे कांप नहीं चल रहे हैं इंडियन मार्केट में उनकी जो बाइक से वो भी इतनी सेल नहीं हो पारी है इसलिए उन्होंने यहां पर प्ल सिंगल स्लेंडर लिक्विड कूल इंजन जिसमें आपको 14 बेच्पी पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबरों गेर्थ यहां पर आपको च्छे दिये जाएंगे बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रुमेंट कंसोल दिया जाएगा सिंगल च यह Honda CB150R, CB150R आप सबको यहां पर बहुत पसंद आएगी, बाइक को जो लुक्स मिलता है बाइक में वह बहुत भैतनीन दिया जाता है, बात करते हैं इसके लेक्टरिकर्स की तो फ्रेंट में आपको LED हैल लाइट्स, LED DRL और पीछे आपको LED टेल लाइट और बंडिकेटर् में तो यहां पर आपको दिया जाएगा 149CC का liquid cooled single cylinder engine जिसमें आपको 20bhp की power और 14Nm का torque मिलेगा और number of gears यहां पर आपको 6 मिल जाएगे, बाइक में आपको fully digital meter दिया जाएगा, dual channel ABS offer किये जाएगे, सामने आपको USD fork suspension और पीछे आपको monoshock absorber suspension दिया जाएगा, 17 इंजिस के अलोई wheels आपको यहां पर दिया जाएगे, फ्रेंट में आपको disc brake और पीछे भी आपको disc brake दिया जाएगा, अब अगर बात कर लेते हैं कि यह बाइक कब तक launch हो जाएगी, तो जुलाई 2024 में यह बाइक launch होने वाली है, नमबर 5 पर आती है Yamaha MT 125, MT 125 का का काफी लोग बेस दजार कर रहे हैं और अब यह बाइक बहुत जल्द इंडियन मार्केट में launch होने वाली है, इस बाइक की कीमत रहेगी 1,30,000 रोपे, बाइक का जो लुकसिन डिजैन वो identical रहेगा MT 15 की तरही, बस यहां पर आपको थोलो बहुत cosmetic changes मिलेंगे, इस टिकरिंग वगेर आपको य 11 Nm का torque मिलेगा, और number of gears यहां पर आपको 6 दिये जाएंगे, बाइक में आपको fully digital instrument console दिया जाएगा, dual channel ABS दिये जाएंगे, और Yamaha की advanced technology आपको इस बाइक में offer की जाएगी, फ्रेंट में आपको telescopic suspension और पीछे आपको monoshock absorbed suspension दिया जाएगा, और जो बाइक की build quality वो ताको ब बाइक है जिसकी pricing रहेगी, एक लाख रुपे, बाइक का जो looks and design वो बहुत ही शांदर देखने, बाइक बहुत गजब की लगती है, बात करते हैं इसके electricals की, तो फ्रेंट में आपको LED headlights, LED indicator और पीछे आपको LED टेल लाइट दिये जाएगी, एंजिन इसमें आपको 125 CC का single cylinder liquid cool engine, जिसमें आपको 15 BHP की power और 13 Nm का torque मिलेगा, और number of gears यहाँ पर आपको 6 दिये जाएगे, बाइक में आपको fully digital instrument console दिये जाएगा, सामने आपको telescopic suspension मिलेगा, और पीछे आपको monoshock absorber suspension दिये जाएगा, dual disc brake और single channel ABS में ये बाइक आएगी, अब अगर बात कर लेते हैं कि कब तक launch हो जाएगी तो जुलाई 2024 में ये बाइक launch होने वाली है, number 7 पर आती है Honda CB125R, CB125R एक naked sports बाइक है, जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी, इस बाइक की pricing रहेगी 1,10,000 रुपे, बाइक का जो लुक्सर निजाने बहुत ही सही है, देखने बाइक बहु इंजन जिसमें आपको 13 BHP की पावर और 11.6 Nm का टॉर्क मिलेगा और नमबरों गेर्स यहाँ पर आप कुछ है दिये जाएंगे, बाइक में आपको डुवल चनल ABS दिये जाएगा, डुवल डिस्क ब्रेक मिलेंगे और यहाँ पर आपको fully digital instrument console दिये जाएगा, सामने आपको टेलिस्कोबिक सस्पेंशन और पीछे आपको मोनोशॉक एब्सॉर्बर सस्पेंशन दिया जाएगा, अब अगर बात करेंगे यह बाइक कब तक लॉंच हो जाएगी, तो जुलाई 2024 तक यह बाइक लॉंच होने वाली है, नमबर एट पर आती है यामाहा XSR 155, XSR 155 का का काफी लोग इंडियन मार्किट में वेट कर रहे हैं और काफी लोगों को यह बाइक बहुत ज़्या पसंद आती है, इस बाइक कीमत रहेगी 1,70,000 रुपे और जिस प्राइस सेग्मेंट में यह बाइक आरी उसमें आपको जिलुक से वो बहुत ही शांदार दिया जाता है, नियो रैटरो सीरीज के अंदर यह बाइक आती है, इसके लेक्टरिकल्स की बात करे तो फ्रेंट में आपको LED हेडलाइट, पीछे आपको LED टेलाइट और बल्ब इंडिकेटर्स दिया जाते हैं, एंजिन इसमें आपको दिया जागा 155 CC का सिंगल स्लेंटर लिक्विड कू अब अगर बात करेंगे, यह बाइक कब तक लॉंच हो जाएगी, तो आउगस्ट 2024 में यह बाइक लॉंच होने वाली है, नमबर नाइन पर आती है, जो कि यहां पर आप सबको बहुत का पसंद आने वाली है, इस बाइक कीमत रहेगी 1,20,000 रुपे और जिस कीमत पर यह बा बल्ब इंडिकेटर और पीछे आपको LED टेल लाइट दी जाती है, इंजन इसमें आपको दी जाता है, 124 सिसी का सिंगल स्लेंडर लिक्विड कूल बीए सिक्स इंजन, जिसमें आपको 14 बेच्पी की पावर और 10 न्यूटर मीटर का टॉर्क मिलता है, और नमबरों गेर्थ यहाँ पर आपको कुछ है, दीए जाते हैं, बाइक में आपको ओल डिजिटल कंसोल दिया जाता है, डूवल चनल ABS, प्रेंट में आपको USD फोक सस्पेंशन, पीछे आपको मोनोश्रक अब्सार्वर सस्पेंशन और डूवल डिस्क ब्रेक आपको अविलेबल करवा दी जात है, मतलब एक प्रॉपर स्पोर्ट्स बाइक का फील चाहिए, तो वो इस बाइक के लिए थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, एक लाग पैतर जार रूपे इस बाइक की कीमत रहेगी, जो लुक संड जाने वाको बहुती प्रीमियम स्टैलिश और स्पोर्ट ही दिया जाता है, इ प्रेंट में आपको LED हेल लाइट, LED इंडिकेटर और पीछे आपको LED टेल लाइट दी जाती है, बात करते हैं इसके एंजन की तो यहां पर आपको मिलेगा 125 CC का सिंगल स्लेंडर लिक्विट कूल एसो एचसी इंजन, जिसमें आपको 12BHP की पावर और 11N का टॉर्क मिलेग और नंबरों गेर्स यहां पर आपको चैए दिये जाएंगे, डुवल डिस्क ब्रेक और सिंगल चनल ABS के साथ में आपको यह वाली बाइक मिलेगी, इसमें आपको एनलोग और डिजिटल का मीटर दिये जाएगा, फुली फेड में यह बाइक आती है, और इसके जो लोग से यह बाइक लॉंच होने वाली है, बागी दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इन 10 बाइक में से कौन सी बाइक यहां पर आपको पसंद आई है, या फिर कौन सी बाइक को आप लेना पसंद करोगे, अभी के लिए थैंक्स, टिल दैन वीट फॉर मै न्यू अपकम बाइक गास के लॉर मै बाइक मशकी भी के लिएप वीधो मै उन्यू एक विप्रीट थे आपश्वी और डॉंड, चाहं पर इन 9 टाहं इस दो नएक बाइक हो बाइक लिए नह कर दो शरके तो वाली है, यह जूदिए ऑबाइक लीड शरें सोरां हूआरां मैं पर दोना